Friends, welcome back to any video. दोस्तों आज की इस new video में आपको बताने वाला हूं, यदि आपकी vodafone की कनेक्टिविटी यहां पर E शो हो रही है, जैसे कि दोस्तों आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आप इसे 4G में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस new video में आपको यही बताने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहित और हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं कुछ सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल की एज नेटवर्क को यहाँ पर 4G में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये सेटिंग करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं अपने मोबाइल की सेटिंग में चला गया हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको SIM card and mobile network का दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत से ऑप्शन मिलने वाला है। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सिम कार्ड सेटिंग का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको vodafone की सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको vodafone पर क्लिक कर देना है। vodafone पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलने वाला है, जिसे आप APN भी कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस मोबाइल ऑफिस जो vodafone 4G की यहाँ पर APN setting है दोस्तों, इसे आपको चेंज कर लेना है। इसे चेंज करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मैं कुछ सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। ये दोस्तों आपको अपने मोबाइल में सेटिंग कर लेनी है। ये सेटिंग करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले नेम पर क्लिक कर देना है। नेम पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर आपको इंटर कर देना है vodafone, vodafone 4G। यहाँ पर दोस्तों आपको 4G यहाँ पर कैपिटल में कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको APN में दोस्तों इंटर कर देना है vodafone, vodafone टर्बो स्पीड। यहाँ पर आपको कैपिटल में ये आपको कर देना है और आपको ये इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्वर का ऑप्शन मिलने वाला है। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको एंटर कर देना है W W W dot Google dot com और ये इंटर करने के बाद दोस्तों ओके पर आपको क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको APN प्रोटोकॉल का ऑप्शन मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपको इस पर क्लिक करके I P V four और I P V six select करके रखना है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे APN रोमिंग प्रोटोकॉल पर भी आपको यही सेलेक्ट करके रखना है और आपको यहाँ पर सबसे नीचे बेरियर का ऑप्शन मिलने वाला है दोस्तों। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक के आपको सभी नेटवर्क यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं ऑल नेटवर्क यहाँ पर आपको सिलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे मोर पर क्लिक करके इसे सेव कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी vodafone की एपीएन सेटिंग हो चुकी है। दोस्तों यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर आ जाना है। होम स्क्रीन पर आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एयरप्लेन मोड पर इसे लगा देना है। एयरप्लेन मोड पर लगाने के बाद दोस्तों आपको फिर से इसे हटा देना है और आपके यहाँ पर 4G connectivity यहाँ पर उसके बाद शो हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं वेट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपकी 4G connectivity यहाँ पर शो हो चुकी है। आप ऐसे ही यहाँ पर अपने vodafone की 4G connectivity में इसे बदल सकते हैं। और दोस्तों 4G में कन्वर्ट होने के लिए दोस्तों ये आपको यहाँ पर पाँच मिनट का वेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों किसी के एरिया में यहाँ पर network problem भी आ सकती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।